नमस्कार दोस्तों, InFocus Civil Academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आप लोगों को कई सारे कमेंट्स हमारे वीडियोस के नीचे लगातार बार-बार आ रहे थे कि सर हम लोग कैसे एक अच्छा एसे लिख सकते हैं, क्या हम लोग प्रभावी भूमिका और निष्कर्ष कैसे लिखें, क्या उसकी कोई ऐसी बुक होती है जिससे हम लोग इसका कंटेंट तैयार कर लें। तो इस तरीके के तमाम सारे प्रश्न हम लोग जो है टेलीग्राम ग्रुप पर या अपने वीडियोज़ के नीचे उससे दो चार हो रहे थे। तो उन उसी को मद्देनज़र रखते हुए हम लोगों ने दो मुख्य निर्णय लिया था। पहला ये कि हम लोग आपको टेलीग्राम ग्रुप पर इसकी एक रेगुलर प्रैक्टिस कराएंगे, जिसमें आप लोगों को वीकली जो है एक एसे दिया जाएगा और उसका एक प्रॉपर इवैल्यूएशन भी किया जाएगा। आप लोग जो भी एसेज लिखेंगे और साथ में मॉडल एसेज भी दिए जाएंगे। तो इसका ये प्रोग्राम ऑलरेडी शुरू हो चुका है, इसमें कई सारे लोग इससे जुड़कर लाभान्वित भी हो रहे हैं। अगर आप अभी तक नहीं जुड़े हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस ग्रुप का लिंक भी है। दूसरी बात ये थी कि हम लोग वीडियो सीरीज के माध्यम से वीडियो सीरीज के माध्यम से हम लोग यहाँ पर इन एसे की तमाम बारीकियों को समझ रहे होंगे, जिसमें हम लोग निबंध की जो बारीकियां हैं, जैसे उसके जो तमाम सारे एस्पेक्ट्स होते हैं कि निबंध जो है वो कैसे आया, क्या आया और क्यों ये लिखवाया जाता है, या फिर कैसे हम लोग अच्छा निबंध लिख सकते हैं, क्या उसमें कोटेशन यूज कर सकते हैं, कितनी कोटेशन यूज कर सकते हैं, एक पन्ने में हम लोग जो है कहाँ पर पैराग्राफ शुरू करें, कहाँ पर ख़त्म करें, या फिर कितने पन्नों में निबंध होना चाहिए या कितने शब्दों में होना चाहिए, क्या शब्द लिमिट एक्सीड हो सकती है कि नहीं। ऐसे तमाम सारे जो है प्रश्नों या दुविधाओं का समाधान कर रहे होंगे। आप लोगों के जो भी डाउट्स होंगे उनको भी रिजॉल्व कर रहे होंगे, बारीकियां समझ रहे होंगे। और इसके साथ ही देखिए, वीडियो सीरीज के ही माध्यम से हम लोग जो uppsc के जितने भी पूर्व में पूछे गए सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाले जो निबंध होते हैं, जैसे कि आप देखे होंगे, आप लोग खुद भी अगर पेपर का एनालिसिस कर लें तो आप लोग समझ जाएंगे कि समाज और साहित्य है ये हो गया, या फिर भारतीय कृषि की समस्याएं हो गया, इस टाइप के निबंध जो है वो कई कई बार पूछे गए हैं, मतलब पंद्रह बीस पच्चीस बार पूछे गए हैं ये सब निबंध। तो कम से कम इन सभी निबंधों का हम लोग एक बहुत अच्छी तरीके से तैयारी कर लें। और यहाँ पर हम लोग आपको यही चीज़ करा रहे होंगे, यहाँ पे आपको बाकायदा जो है बहुत एक एक निबंध पर उसकी हम लोग कैसे भूमिका लिखें, निष्कर्ष लिखें, इन सभी विषयों पर अपने वीडियो सीरीज में हम लोग बात कर रहे होंगे। तो ये जो वीडियो सीरीज है इसकी पूर्व सूचना आपको पिछले वीडियो में दे दी गई थी। आज का ये वीडियो जो है ये उसी सीरीज का पहला भाग है जिसको हम लोग आज शुरू करने जा रहे हैं। ठीक है, तो अब चलिए शुरू करते हैं। देखिए, वैसे तो आपकी जितनी भी बड़ी बड़ी परीक्षाएं होती हैं, चाहे वो यूपीएससी की परीक्षा हो या फिर uppsc की, उसमें जो है निबंध जो है वो ऐसा विषय है जिसका एक ठीक ठाक वेटेज होता है, मतलब बड़ा वेटेज होता है, वो निबंध को दिया जाता है। जैसे आ, लेकिन हम लोग जो यहाँ पर बात कर रहे होंगे, बेसिकली हम लोग यूपीएससी के निबंध को उतना नहीं बात कर रहे होंगे क्योंकि उसमें थोड़ा सा इसका कंटेंट अलग हो जाता है। हम लोग फोकस करेंगे स्टेट पीसीएस वाले निबंध को, और वो भी स्पेशली uppsc के निबंध को हम लोग फोकस करेंगे।
ठीक है, यूपीपीएससी की तीन परीक्षाएं होती हैं जिनमें निबंध जो है पूछा जाता है। पहले लोअर पीसीएस भी होती थी, परंतु अब वो लोग यूपी ट्रिपल एससी कराता है। अभी देखें तो इसका अपर पीसीएस अपर पीसीएस में ये पूछा जाता है, आरओ एआरओ में पूछा जाता है और बीईओ में पूछा जाता है। आप देखिए कि इसका वेटेज जो है इन सभी में, यहाँ पर ये पूछा जाता है डेढ़ सौ नंबर का, यहाँ पर एक सौ बीस नंबर का और यहाँ पर सौ नंबर का। इन सभी जगहों पे इसका वेटेज जो है काफ़ी ज़्यादा है। ठीक है, और वेटेज ज़्यादा है तो आपको ये समझना पड़ेगा कि आप लोगों को इसमें अगर आप लोग अच्छे तरीके से मेहनत कर लें तो ये एक ऐसा विषय है जिसमें आप लोगों को कॉम्पिटिटिव एडवांटेज मिलती है। हमने अपने पहले वाले वीडियो में ये बात बताई भी है कि आप लोगों को जो आरओ की अगर परीक्षा की तैयारी कर रहा है तो आरओ मेंस में आप लोगों को जीएस का पोर्शन हो या फिर हिंदी वोकैब का हो या फिर हिंदी ड्राफ्टिंग वाला, वहाँ पे आप लोगों को एक एक नंबर जो है वो खींचने में बहुत मशक्क़त करनी पड़ेगी। परंतु यहाँ निबंध का एक विषय ऐसा है जिसमें आप लोग मतलब थोड़ी बहुत उतनी अगर मेहनत यहाँ पर कर लिए तो आप लोग इसमें 10-12 नंबर 15 नंबर तक अपने कॉम्पिटिटर से अधिक लाभ ले सकते हैं। तो इस लिहाज से निबंध का विषय बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। और देखिए कि यहाँ पर हम लोग अगर बात करें तो ये बीईओ है, इसका पैटर्न में एक छोटा सा हम अंतर आप लोगों को बता देते हैं कि मतलब बहुत संक्षेप में कि अपर पीसीएस में तीन निबंध लिखने होते हैं, नौ सेक्शंस जो है वहाँ पर दिए होते हैं, उसमें से तीन निबंध लिखने रहते हैं। सेम यहाँ पे होता है आरओ में भी थ्री ऑब्लिक नाइन सेक्शंस होते हैं, लेकिन जो बीईओ में होता है वहाँ पे दो निबंध लिखने रहते हैं और ये छः सेक्शंस है। ठीक है, मतलब हर तीन में से एक निबंध लिखना रहता है। वैसे तो इसका हम लोग काफ़ी डिटेल में एनाल आप लोगों को बता भी चुके हैं अपने पिछले वीडियो में, तो इसलिए बहुत संक्षेप में देख रहे हैं। दूसरी बात कि ये थ्री इंटू फिफ्टी मार्क्स का होता है, यहाँ पर ये थ्री इंटू फोर्टी मार्क्स का होता है, यहाँ पर ये टू इंटू फिफ्टी मार्क्स का होता है। ठीक है, तो सभी जगह पे एक बड़ा वेटेज है इसका, इसलिए मैं आपसे कहूँगा कि इसको आप हल्के में ना लीजिए। निबंध जो विषय है उसको आप हल्के में ना लीजिए, क्योंकि इसमें एक आप तो कॉम्पिटिटिव एडवांटेज तो गेन कर ही सकते हैं, साथ ही आप लोग इसकी थोड़ी बहुत प्रैक्टिस से, और देखिए सबसे बड़ी बात ये कि जो लोग ये सोच रहे हैं कि हम प्री एक बार निकाल लें उसके बाद प्रैक्टिस करेंगे, ये आपकी मेरे समझ से थोड़ी सी आपकी रणनीतिक भूल कही जाएगी अगर आप ऐसा सोचते हैं, क्योंकि अभी मैं आपसे ज़्यादा समय देने को नहीं कह रहा हूँ। अभी मैं केवल आपसे इतना, पहले वाले वीडियो में मैंने बहुत डिटेल में ये चीज़ डिस्कस भी की है, केवल मैं आपसे इतना कह रहा हूँ कि आप हफ्ते में चार से पाँच घंटे तो निकाल ही सकते हैं ना निबंध के लिए। और निबंध के लिए आप मतलब एवरेज देखें तो पर डे एक घंटा भी आपका नहीं आ रहा है, और इतने में ही आप जो है अगर बहुत अच्छा कर सकते हैं, आपका अच्छा खासा मेंस का भी एग्ज़ाम निकल जाएगा, तो फिर वो आपके उस स्थिति से बेहतर है जिसमें आप प्री में बहुत अच्छा स्कोर कर लिए और फिर मेंस में ढक्कन हो गए। तो उससे अच्छा है कि आप यहाँ पर ऐसे को भी एक मतलब प्रॉपर रणनीति में जो है उसको साथ में लेकर चलें और प्री के पहले उसका जब तक नोटिफिकेशन नहीं आ रहा है तब तक हमारे ग्रुप में शामिल होकर उसकी रेगुलर प्रैक्टिस करें। ग्रुप पूर्णतः निःशुल्क है, इसमें कोई भी चार्ज नहीं है, तो इसलिए आप ये संदेह ना रखें कि हमारा इसमें कोई पर्सनल मोटिव है, ठीक है। उसके बाद देखिए कि हम लोग आते हैं कि यूपीपीएससी के जो निबंध होते हैं उनमें तीनों जो सेक्शंस थे, चाहे वो बीईओ या फिर आरओ या अपर पीसीएस, तीनों में एक ही प्रकृति के प्रश्न पूछे जाते हैं। मतलब प्रकृति से तात्पर्य यहाँ पे यह है कि तीनों में सेक्शंस जो हैं वो सभी लगभग मिलते जुलते हैं। यहाँ पे छह सेक्शन ही है बीईओ में, लेकिन बीईओ में जो छह सेक्शंस हैं वो भी इनके नौ सेक्शन से ही लिए गए हैं। तो आप लोगों को अगर एक बार निबंध तैयार कर लेते हैं तो आप लोक सेवा आयोग की कोई भी परीक्षा दीजिए या फिर किसी अन्य लोक सेवा आयोग की भी दीजिए, तो वहां पर भी आपको कोई ऐसी जो है निबंध में अतिरिक्त मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, ठीक है। तो अब हम लोग बढ़ते हैं अपने जो हमारा टॉपिक है उस पर कि निबंध। देखिए, सबसे पहली बात कि हम लोग समझते हैं कि निबंध जो है वो एक साइंस नहीं है। निबंध जो है वो साइंस नहीं है। साइंस में क्या होता है कि आप एक निश्चित फॉर्मूला रख दिए तो आपका जो है उसका आंसर वही आएगा ही। मगर निबंध यहाँ पे साइंस नहीं है जिसमें कि आप सोचे कि सभी का एक समान उत्तर हो सकता है, क्योंकि सभी लोग अपने अपने हिसाब से निबंध लिखते हैं, उसमें सभी का समान उत्तर नहीं होगा। निबंध बेसिकली है क्या? तो निबंध एक आर्ट है। एक ये निबंध जो है आर्ट फॉर्म है जिसको सीखने में थोड़ा समय लगेगा ही। अगर आप सोचें कि आप जो है डांस, मान लीजिए डांस भी एक आर्ट फॉर्म है, अगर आप डांस सीखना चाहते हैं तो डांस में आप जब सीखेंगे तो आप मान लीजिए आप भरतनाट्यम सीखना चाहते हैं तो भरतनाट्यम सीखने के लिए आपको भरत मुनि के नाट्य शास्त्र का थोड़ा बहुत ज्ञान होना चाहिए, तभी आप बेसिकली समझ सकते हैं कि जैसे मान लीजिए कि भरत पैर अगर हमें रखना है ज़मीन पे तो वो तेज़ी से क्यों रखना है, या फिर आंखों का इशारा जो है वो डांस फॉर्म में कितना महत्व रखता है, क्या शिवजी वैसे ही कुछ इशारा करते थे या शिवजी कैसे नृत्य करते थे, तो उन सब चीज़ों को देखना समझना, तो ये सारी चीज़ें जो है ये आ, हमारा एक शास्त्र का अध्ययन कह सकते हैं कि हम लोग एक शास्त्र के माध्यम से किसी भी आर्ट फॉर्म को क्रम बाय क्रम, स्टेप बाय स्टेप सीखते हैं। निबंध के विषय में अगर आप लोग ये सोच रहे हैं कि हम लोग जो है सीधा हम पहली ही क्लास में जंप कर जाएं कि हाँ ये निबंध लिखवाइए और फालतू की ये सब बकवास ना कीजिए, तो ऐसी अपेक्षा आप लोग मुझसे तो कम से कम ना रखिए, क्योंकि मैं अगर बताने जा रहा हूं तो मैं ये चाहूँगा कि आप लोगों को तैयार मटेरियल देने से पहले देने से ज़्यादा बेहतर है कि आप लोगों को वो चीज़ सिखा दी जाए। ठीक है, जैसा कि एक कोई कवि ने कहा भी है कि अगर आप जो है किसी को मछली देते हैं तो आप उसके एक दिन के भोजन का प्रबंध कर सकते हैं, लेकिन अब अगर आप किसी को मछली पकड़ना सिखाते हैं तो आप उसको जीवन भर आत्मनिर्भर बनाना सिखा रहे हैं। तो हमारा मकसद यहाँ पे वही है कि हम आप लोगों की तैयारी इस प्रकार से कराएं, थोड़ी सी उसमें क्लासेस एक्स्ट्रा लगेंगी, पर आपकी तैयारी इस हिसाब से कराएं कि आप लोग इस आर्ट को सीख सकें। इस आर्ट को अगर आप लोग सीख सकेंगे तो फिर आप लोगों को कोई भी निबंध लिखना किसी भी लोक सेवा आयोग का मुश्किल नहीं लगेगा। ठीक है, तो अब देखिए निबंध का जब वेटेज इतना ज़्यादा होता है तो एक प्रश्न ये उठना लाजमी है कि निबंध जो है वो क्यों इतना मतलब पूछा जाता है। हम लोग बचपन में भी देखते थे, तो बचपन में भी चाहे वो गाय पर हो निबंध या फिर जो है आ, हमारा स्कूल पे हो, प्रधानमंत्री पे हो, ऐसे करके कई सारे छोटे छोटे निबंध जो है वो हम लोग से पूछे जाते थे। अभी भी लोक सेवा आयोग की परीक्षा में भी ऐसा पूछा जा रहा है। तो क्या उसके कारण है कि हम लोग को ऐसा जो है ये निबंध पूछा जाता है? अगर आप ये समझ गए कि निबंध क्यों पूछा जाता है और निबंध होता क्या है, कैसे इसका इवॉल्व ये इवॉल्व हुआ, तो इससे आपको ये समझने में आप बहुत करीब होंगे ये समझने के कि निबंध हमें कैसा लिखना है, एग्जामिनर की हमसे क्या डिमांड होगी, ये कैसी एक विधा है, तो हमें कैसी लैंग्वेज लिखनी है, क्या भाषा फॉलो करनी है। तो ये सभी बातों को समझना आपके लिए बेहद आसान हो जाएगा अगर आप इसका क्या और क्यों समझ लेंगे। ठीक है, तो कैसे पे हम लोग तभी जाएं जब हम लोग क्या और क्यों समझ लें। ठीक है, भले ही उसमें थोड़ा सा समय लग जाए। अभी देखते हैं कि निबंध क्यों पूछा जाता है। तो दरअसल निबंध जो है एकमात्र ऐसा विषय है जिससे न केवल आपका आईक्यू टेस्ट होता है, आपका ईक्यू भी टेस्ट हो जाता है, आपका इंटरव्यू भी ले लिया जाता है, मतलब हर चीज़ जो है इस निबंध से टेस्ट हो जाती है। अब पूछेंगे कैसे, समझिए, निबंध जब भी कोई लिखता है तो निबंध में आपकी जो मानसिक स्तर होता है, आपका जो सोच होता है, आपका जो व्यक्तित्व होता है, वो वहाँ पर डायरेक्ट व्यक्त हो जाता है। उसको समझना जो है वो मतलब एकदम डायरेक्ट व्यक्त होता है। आप जब कविता कोई पढ़ेंगे, आप जब कविता सॉरी आप कोई कविता लिखेंगे तो आप वहाँ पर देखेंगे कि वहाँ पे तमाम जो है छंद होते हैं, लय होता है, तुक होता है, ऐसे करके तमाम सारी चीज़ें होती हैं, अलंकार होते हैं जिससे हम लोग उसको सजा सकते हैं। तो ये सभी एक बने बनाए खांचे उपलब्ध होते हैं जिसमें कविता लिखना आसान हो जाता है। अगर मान लीजिए कि कोई किसी को दोहा लिखना है तो उसके लिए आसान सा है कि हाँ तेरह ग्यारह की मात्रा है, उसमें ऐसे जो है शब्दों का हेर फेर करके कुछ ऐसा बना दो, तो वो जो है कविता लिखना थोड़ा सा आसान हो जाता है। इसी प्रकार से अगर हम लोग कहानी या उपन्यास की बात करें, कहानी या उपन्यास, तो वहाँ पर भी देखिए तमाम जो है वहाँ पर कल्पनाओं या चरित्रों का सहारा लेकर के अपनी बात कह दी जाती है, वहाँ पे भी ये थोड़ा सा आसान हो जाता है। जब भी कोई आप देखिए कि बड़ा राइटर जो है वो अपनी कोई बुक लिखता है तो वो हो सकता है कि अपने ही कहानी लिख रहा हो, अपने ही जो है जो मतलब उसका भोगा गया यथार्थ है उसको वो लिख रहा हो, परंतु उसको किसी और नाम से किसी और पात्र में डाल दे या फिर कई सारे चरित्रों के माध्यम से अपनी कहानी को कह दे। तो ऐसे करके उसमें उसका मतलब प्रकटन तो होता है, उसका प्रत्यक्ष प्रकटन होता है उसके व्यक्तित्व का, परंतु वो किसी और रूप में आता है। जबकि निबंध में ये सब कुछ नहीं होता है ना, तो वहाँ पे आप छंद लय तो का इस्तेमाल कर सकते हैं, कविता में जो है गेयता होती है, कविता आप गा के उसको इंटरेस्टिंग बना सकते हैं, परंतु निबंध में क्या है कि वो इंटरेस्टिंग नहीं होती है। और कहानी उपन्यास के जैसा वहाँ पे आप कल्पनाएं या ये सब नहीं कर सकते हैं। निबंध जो है बेसिकली है क्या, तो निबंध एक आपका समझ लीजिए कि निबंध जो है वो विचार, विचारों की ही एक मतलब प्रस्तुति है। आप निबंध को समझिए कि विचारों की एक बेहतरीन तरीके से प्रस्तुत कर देना, विचारों की गहन पड़ताल करते हुए, कोई भी विषय है तो उसकी गहन पड़ताल करते हुए हम उसके संबंधित विचारों को अगर व्यक्त करते हैं तो वो ही निबंध है। यहाँ पर कोई भी आपके पास पर्दा नहीं होता है जिससे कि आप अपने निबंध को खुद से अलग कर सकें, ठीक है। और ऐसा जो है कहते भी हैं कि जो भी राइटर होता है वो उसके कृति में उसका दिख जाना स्वाभाविक होता है। मतलब जो हम मान लीजिए फील कर रहे हैं वो हमारे कविताओं में अगर हम कविता लिख रहे हैं तो उसमें कहीं ना कहीं वो दिख जाता है। इसीलिए देखिए बाबा नागार्जुन ने कहा भी है, कालिदास के लिए कहा है कि अमल धवल गिर के शिखरों पर प्रियवर तुम कब तक सोए थे, कालिदास सच सच बतलाना इंदुमती के मृत्यु शोक पर अज रोया या तुम रोए थे। तो ये उन्होंने बाबा नागार्जुन ने कालिदास के लिए इसी संदर्भ में कहा है, क्योंकि आप समझिए कि जो भी कृति होती है, अगर मान लीजिए हम कुछ लिख रहे हैं तो उसमें कहीं ना कहीं मेरे भावों का आना स्वाभाविक है, लेकिन कविताओं में और कहानी में ये गुंजाइश रहती है कि आप उसको किसी दूसरे जो है, जैसे मान लीजिए कालिदास ने अज के माध्यम से और इंदुमती के माध्यम से अपनी कहानी पेश की, जबकि हो सकता है वो उनका अपनी ही कहानी हो, मतलब उनकी अपने जीवन की कहानी हो, परंतु उन्होंने अलग तरीके से पेश की। लेकिन निबंध के मामले में आपको ऐसी कोई सहूलियत नहीं मिलती है, यहाँ पे आपको कोई ऐसा जो है पात्र नहीं मिलता है, ना तो कोई ऐसी कल्पना आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको विचारों को सीधा सीधा प्रकट करना है। इससे क्या होता है कि आपका जो मानसिक स्तर है, आईक्यू है, वो टेस्ट हो जाता है, आपका इमोशनल क्वोशेंट जो है वो भी टेस्ट हो जाता है, क्योंकि इसमें जो है विचार के साथ में आप लोगों को भावनाएं जो है वो डालनी पड़ती हैं। ये क्यों डालनी पड़ती हैं? मूलतः ये विचार ही पर बेस्ड था, परंतु भावनाएं डालनी क्यों पड़ती है, इसको हम लोग आगे जब इसका इवॉल्व इवोल्यूशन पढ़ेंगे तब हम लोग समझेंगे। अभी इसको हम लोग कवर करने जा रहे हैं।
कि ये भावनाओं को इसमें क्यों डालना ज़रूरी है, ठीक है। और इसके साथ में एक इंटरव्यू हो जाता है, डायरेक्ट आपका जो है प्रत्यक्ष साक्षात्कार हो जाता है आपका जो एग्जामिनर है उसका आपके निबंध से। तो अब अगर आपको अपना निबंध लिखना है तो आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी चाहिए कि आपकी जो सोच उसमें व्यक्त हो वो कहीं से भी आपकी पुरातन पंथी सोच ना व्यक्त हो और कहीं से वो मतलब ऐसी कोई बात आपके मुंह से ना निकले, आपके पेपर में ना आए जो कि किसी भी समाज के किसी भी वर्ग को हर्ट करने वाली हो, ठीक है। इसी तरीके की बातें हम लोग इसमें समझेंगे। खैर अभी हम लोग आगे चलते हैं और बात करते हैं। देखिए निबंध में अगर आप लोग थोड़ी सी मेहनत कर लेंगे, आप लोग इसको एक, ये थोड़ा सा लंबा टास्क है। एक तो तरीका यह है कि आपको हम सीधा रेडी मटेरियल दे दें, आप केवल उसी को फॉलो करके रट के और सीधा वहाँ पे उगा लाएं। दूसरा जो मेरा तरीका है जो मैं सजेस्ट करना चाहता हूँ वो ये है कि आप लोग निबंध की बारीकियों को भी समझें कि कैसे हम लोग इसको, क्या एग्जामिनर की डिमांड होती है उसको समझें। साथ में हम लोग एक एक जो सबसे महत्वपूर्ण निबंध uppsc द्वारा बार बार पूछे जाते हैं उनको हम लोग जो है करते चले, उन पे नोट्स तैयार कर लें, उनको लिख के प्रैक्टिस कर लें और उसकी जांच भी करा लें मेरे द्वारा और तमाम सारे जो हमारे सेलेक्टेड कैंडिडेट्स जो हमारे ग्रुप में शामिल हैं उनके द्वारा भी, ठीक है। उसके बाद जो है फिर हम लोग निबंध विषय से रिलेटेड जो भी सूक्तियाँ या कविताएं ये सब होती हैं उनको डेली बेसिस पे याद करते रहें। ये सारी चीज़ें आपको टेलीग्राम पे मिल ही रही होंगी। तो इस तरीके से हम लोग जो है निबंध के विषय में हम लोग एक मतलब प्रॉपर वे में एक स्किल सीखते हुए आगे बढ़ते हैं, ताकि आप लोगों को मान लीजिए कि आपने जो टॉपिक तैयार किया अगर वो पेपर में नहीं भी आता है तो आपको कोई भी टॉपिक आएगा आप आसानी से उसको ढूंढ लेंगे। इसी क्रम में देखिए हम लोग एक नया इनिशिएटिव भी शुरू कर रहे हैं जिसमें हम लोग जो विभिन्न पेपर होते हैं, जैसे मान लीजिए कि हिंदी में आपको निबंध लिखना है और आप लोगों में कई सारे लोगों की ऐसी शिकायत रहती है कि हिंदी में मटेरियल जो है वो जो एडिटोरियल होता है वो उपलब्ध नहीं हो पाता, हमें हिंदू जैसा एडिटोरियल नहीं उपलब्ध हो पाता है। तो उसी के सॉल्यूशन के लिए हम लोग आपके लिए एक चीज़ लेकर आए हैं कि हम लोग हिंदी के तमाम सारे जो अच्छे अच्छे अखबार हैं, जैसे दैनिक जागरण हो गया, हिंदुस्तान हो गया, बिजनेस स्टैंडर्ड हो गया, जनसत्ता हो गया, और इस तरीके के जो भी अखबार हैं, दैनिक भास्कर हो गया, तो इन सभी के हम लोग महत्वपूर्ण जो ऑडिट एडिटोरियल हैं उन सभी को हम लोग आपको प्रोवाइड कराएंगे अपने टेलीग्राम ग्रुप में। आप उसे पढ़िए। अगर आपको उसे भी पढ़ने का समय नहीं है तो आप उसमें जो हाईलाइट की हुई चीज़ें रहती हैं उनको मैं खुद ही से हाईलाइट करता हूं और आप लोगों के लिए वो सारी चीज़ें उपलब्ध कराता हूं, ताकि आप लोग अगर उतना ना भी पढ़ सकें तो आप लोग कम से कम जो है इतना कर लें कि उससे जो है आपका एसे का और मेंस जो आंसर राइटिंग होती है उसके लिए आप लोग बहुत अच्छे से तैयार हो सकते हैं। आपको कोई ज़रूरत नहीं रहेगी फिर हिंदू आर्टिकल पढ़ने की या इंडियन एक्सप्रेस के आर्टिकल पढ़ने की, क्योंकि आप लोगों को उससे बेहतरीन मटेरियल आपको हिंदी मीडियम में हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे शुरू किया जा रहा है और आ, मतलब दो तीन दिन में वो शुरू हो जाएगा, ठीक है।
बहरहाल अभी हम लोग ये समझते हैं कि अच्छा निबंध जो है वो लिखना सीखने के लिए आप देखिए कि निबंध में अगर आप थोड़ी सी प्रैक्टिस, अगर आप इस तरीके से आगे बढ़ते हैं तो आप जो आरओ में है वो मेरा ये दावा है कि अगर आप इन तरीकों से बढ़ेंगे तो आप निश्चित तौर पे 120 में 80 प्लस स्कोर करने की स्थिति में रहेंगे। क्योंकि विश्वास मानिए ज़्यादातर लोग जो निबंध की मतलब जो आरओ का तैयारी करते हैं वो अभी तो प्री में ही लगे रहते हैं और फिर उसके बाद मेंस एकदम से उनके सामने पहाड़ बन के आ खड़ा होता है और फिर वो जीएस पढ़ते हैं, हिंदी पढ़ते हैं, हिंदी ड्राफ्टिंग पढ़ते हैं और इन सब के कारण उनको इतना समय ही नहीं मिल पाता कि वो निबंध के लिए कुछ अतिरिक्त तैयारी कर पाएँ। ठीक है, तो फिर होता क्या है कि वो सीधा जाके कयामत वाले दिन निबंध, पहला निबंध वहीं पे जाके लिखने की चेष्टा करते हैं। ऐसे में उनका निबंध जो है बहुत अच्छे मार्क्स उसमें ला पाना एकदम मतलब स्वाभाविक है कि उसमें बहुत अच्छे मार्क्स नहीं आ पाएंगे। तो अगर आप लोग थोड़ी सी भी अतिरिक्त मेहनत कर सकते हैं तो आपको कॉम्पिटिटिव एडवांटेज अच्छा मिल जाएगा। यहाँ पे 80 प्लस, या फिर जैसे मान लीजिए अगर आप पीसीएस की तैयारी करते हैं तो पीसीएस में आपका 150 में आप लगभग जो है कोशिश कीजिए कि 95 प्लस तो नंबर आपके आए ही, और ये इतना मुश्किल नहीं है। मैं भी जब इस एग्जाम्स को देता था तो यहाँ पर आरओ में मेरे जो है वो काफ़ी अच्छे मार्क्स हर बार लगभग जो है 80 के इर्द गिर्द ही रहे हैं, और एक बार मेरे 86 मार्क्स भी आए हैं जो कि उस समय में संभवतः हाईएस्ट होगा, क्योंकि मैंने कई सारे टॉपर्स का देखा था मार्कशीट, तो उसमें ऐसा नहीं था। दूसरी बात कि पीसीएस की अगर बात करें तो 95 के ऊपर भी मेरे आए हैं, 104 नंबर तक आए हैं। तो इसमें आप देखिए कि इसी प्रकार यूपीएससी में भी जब मेरे निबंध में मार्क्स आते थे उसमें भी काफ़ी अच्छे आते थे। और इसी को देखते हुए हम लोग ने पिछली बार जब आरओ का पेपर आया तो उसमें हम लोगों ने निबंध का एक बैच भी शुरू किया था अपने ऑफलाइन में, जिसका हम लोग को काफ़ी अच्छा जो है आ, मतलब लोग उससे काफ़ी जुड़े थे, मगर अभी रिजल्ट तो उसका पेंडिंग है तो कुछ कह नहीं सकते। मगर ये है कि इस क्वालिफाई इस क्वालिफिकेशन के आधार पर मैं आपको निबंध के विषय में आप लोग आ, मेरी निबंध की कॉपी भी जो है वो जो हम लोग मॉडल एसेज देते हैं वो भी आप लोग एक बार टेलीग्राम पे जाके चेक कर सकते हैं। और आप उसके साथ में कोई भी, जैसे मान लीजिए कि परीक्षा मंथन हुई या फिर वाणी की हुई, ऐसी कोई भी बुक जो है घटना चक्र की हुई, उसकी आप निबंध को कंपेयर कर लीजिए। अगर आपको लगता है कि ये निबंध कहीं से भी अच्छा है तो आप फिर हमारे इस इनिशिएटिव से जुड़ सकते हैं। ठीक है, तो निबंध क्यों जरूरी है ये हम लोग ने आज की अपनी क्लास में समझा। इसी के अगले पार्ट में, चूंकि ये वीडियो थोड़ा सा ज़्यादा लंबा हो रहा है, तो इसी के अगले पार्ट में हम लोग क्या करेंगे कि निबंध जो है वो क्या है, निबंध क्या है, इसको हम लोग समझ रहे होंगे। तो आज के वीडियो का सेकंड पार्ट जो है वो कवर हमें आज ही कराना था, पर आज चूंकि ये वीडियो थोड़ा सा लंबा हो रहा है तो इसलिए निबंध क्या है इसको हम लोग समझेंगे और इसका इवोल्यूशन समझेंगे कि कैसे कैसे निबंध विकास हुआ निबंध का। उससे हम लोग ये समझने की कोशिश करेंगे कि निबंध में चाहिए क्या हमें, क्योंकि जब आप समझेंगे कि निबंध जो है वो विचार प्रधान और भावपरक दोनों प्रकार के निबंध का इवोल्यूशन हुआ, क्यों हुआ ऐसा, तो उसके बाद ही हम लोग ये निष्कर्ष निकाल पाएंगे कि अच्छा हमें जो निबंध लिखना है वो इस टाइप का लिखना है, दोनों का एक मिला जुला संगम के रूप में लिखना है, किसमें हम लोग कैसी भाषा इस्तेमाल करें। इन सभी विषयों पर हम लोग बात अपने अगले वाले वीडियो में कर रहे होंगे, इसी के सेकंड पार्ट में कर रहे होंगे। ठीक है, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।